हेलो फ्रेंड वेल्कम टू शाली रस्तोगी इसकी चेन और मैं शाली नी आज आप लिए लेकर आई हूँ लोकी कीवर्थी जिसको कि आप ब्रत में भी खा सकते हैं घर में बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको बहुत पसंद आती है और बहुत असानी से बन जाती है तो इस बनाना शुरू करते हैं बर्फी बनाने के लिए मैंने यहापर ले ली है किलो लॉक उ पल एल हम मेड्य हम चिलर से चेल लेंगे उसके बाद इसका दंधिल कट करके इसको फोर फीच में कट करेंगे और अब इसको ग्रेट करने के लिए कैस बक измен करेंगे इसकी बीज के और इसके पल्फ को मैंने बहार निकाल दिया है अब लौकी को हाद से दबा कर इसके सारे पानी को हम बहार निकाल देंगे इस तरीके से आप गैसमान करके रखेंगे पैन और उसमें डालेंगे 1500 ग्राम मावा, पहले हम हाद से इस्ट दूल लेते हैं अब मावे को हम भून लेंगे ताकि इसका कच्छापन दूर हो जाए और अगर हम मावे को भून के डालते हैं तो बर्फी की लाइफ भी ज़्यादे हो जाती है तो इसलिए मावे को भूनना बहुत जरूरी है मावे को मुझे 5-6 मिलिट हुए है आप देखोगे कि इसा कलर अब चेंज होने लगा है और अब यह ड्राइब होने लगा है तो बस गयस को हम और पर देते हैं और अब दूसरी पड़ाई को गयस पर चड़ाएंगे उसमें डालेंगे लॉकी प्लेम को पर देंगे मीडियम ट चार बर करना है जब तक कि हमारी लॉकी गलनी जाती है तीन से चार बर चलाने के बाद इसके लिए ढटा कर देखेंगे आप देखोगे कि लॉकी अफमारी अब गलने लगी है तोड़ी देर हम इसको इसी तरह से चला लेते हैं ताकि जो इसका पानी है वो और सूप जाए इस वक्त फ्लेम को हम भाई कर देंगे जब लॉकी थोड़ी सूखने लगेगी तब इसमें हम डाल देंगे एक पड़ा चमवाज देशी गी और लॉकी को गी के साथ अच्छे से बून देंगे आप देखोगे कि लॉकी हमारी अब मीजे चिपपने लगी है इसका मतलर लॉकी हमारी अच्छे बुन चुगी है इसका पानी सारा सूप चुका आया है तो अब हम इसमें एड़ करेंगे 80 ग्राम चीनी यह आप ज्यादे मीटा खाते हैं तो आप इसको ज्यादे घड़ सकते हैं आप देखोगे कि एक बार चीनी के लिकुड फॉम में आ जाएगी तो हमें इसको फिर से सुखाना है चीनी को मिक्स कट्टे समीह, हम इसमें टाल देंगे मिक्स कर लेंगे और अभी इसको हम और सुखाएंगे लौकी अब हमारी ड्राइ हो चुकी है तो इसमें अब हम मिक्स कर देंगे मावा और 3-4 एलाइची का पाउडर इसको कि मैंने चीनी के साथ पीस के रख लिया था एक बार फिरसे सारी चीजों को मिक्स करेंगे अब slow flame पर हम इसको अच्छे से बून लेंगे जब तक ये जमने की consistency में नहीं आ जाता है और जब तक ये एक डो का रूप नहीं ले लेता है अब आप देखोगे कि लौपी का सारा पानी सूख चुका है और ये बिल्कुल चिपक भी नहीं रही है कड़ाई में बिल्कुल लंप बन चुका है और जमने की consistency में आ जुकी है तो वस अब हम गैस पो आफ कर देंगे आप इसको grease करीवी plate पर लगा कर लेंगे इसको रखना चाहते हैं उतना मोटा आप इसको पहला लेंगे तो मैंने इसको square shape में कर लिया है थाकि इसको cut करने में हमें असानी हूँ उपर से इसको चिकना कर देंगे अब इसको decorate करने के लिए या तो आप चांदी का बर्क लगा लें या फिर कटे हुए dry fruits डाल लें मैं यहां dry fruits डाल रही हूँ और चम्मा से थोड़ा का प्रैस कर द करें है कि बहुत ही बढ़िया बर्की हमारी बंकर त्यार हो गई है आप देखेंगे कि एक पीस कितना बढ़िया बनाया इसका तो आप लोग इसको जरूर ट्राई करें और अपने अनुपामेट साथ जरूर शेयर करें थैंक यू कर दो